एक तरफ जहां चीन हिंद महासागर में अपना दब दबा बढ़ाने की कोशिश कर रहा है तो वहीं दूसरी और भारत समुद्र में च्षाइना को कड़ी चुनोती दे रहा है भारतिय नोसेना दुनिया की बड़ी नोसेना ताकतों के साथ अंडमान निकोबार दूइप समू में आठ दिन का नोसेनिक अभ्यास शुरू कर रही है भारतिय नोसेना के अधिकारियों ने कहा कि इस अभ्यास में 28 पोत हिस्सा ले रहे हैं जिन में 17 पोत ओस्टेलिया, बांगलदेश, इंडोनेशिया, मलेशिया, मयामार, सिंगापूर, शिरलंका और थाइलेंड के हैं यह दूइवार्शिक नोसेना अभ्यास का हिस्सा है इस अभ्यास का उदेश्य दस्वे संस्क्रण में छेत्रे सहीोग को बढ़ाना और समुंदरी मार्ग में अवैद गतिविदियों से लड़ना है यह 1995 में शुरू होने के बाद सबसे बड़ा अभ्यास साबित होगा सोले देशों के साथ शुरू की गई इस नोसेना अभ्यास का उदेश्य सुरक्षा इस्तिती पर चर्चा करने के अलावा चीन के बढ़ते दबदबे पर भी चर्चा है गोरतलब है कि इससे पहले फरवरी में चीन के 11 युद्धक जहाजों ने पूर्व हिंदी महासागर में प्रवेश किया था इस दोरान भारते नोसेना और चीनी नोसेना के बीच की दूरी काफी कम रहे गई थी NMF News की रिपोर्ट